जय माता दी दोस्तों, स्वागत है आपका the cult of wrestling में। सो भाइयों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत बड़ी न्यूज़ की। देखिए, ये न्यूज़ सुन के शायद आपको थोड़ी बेचैनी हो सकती है, शायद आपका दिल टूट सकता है बिकॉज़ ये न्यूज़ है ही ऐसी। इसलिए सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए the cult of wrestling को डब्ल्यू से न्यूज़ रिलेटेड न्यूज़ पाने के लिए। सो शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों देखिए, CM Punk the best in the world. हम सब सीएम पंक के रिटर्न का वेट बहुत सालों से कर रहे हैं। हम सब चाहते हैं कि सीएम पंक डब्ल्यू कंपनी में वापस आ जाए। हम सब चाहते हैं कि सीएम पंक compete करे और ख़ासकर अपने पाइप बॉम्ब्स डिलीवर करें सेगमेंट में। लेकिन सीएम पंक ने एडब्ल्यू कंपनी में डेब्यू करने से हमारे सारे सपने टूट गए थे बिकॉज़ हम सबको पता था कि सीएम पंक अब दोबारा डब्ल्यू कंपनी में कभी वापसी नहीं करेंगे बिकॉज़ वो दूसरी कंपनी में चले गए हैं और उस कंपनी में जाकर उन्होंने डब्ल्यू के खिलाफ बातें करी थी और शायद यहाँ तक कह देते कि सीएम पंक का जो रन था डब्ल्यू कंपनी के साथ पिछले कुछ सालों का, यानी कि 2005 से लेके दो हज़ार तेरह चौदह तक का, चौदह रॉयल रंबल तक का, और रन उन्होंने पूरी तरह से इरेज कर दिया था अपने प्रोमो के अंदर। और उन्होंने ये कहा था कि मैं 2005 में ही रेसलिंग से चला गया था, लेकिन अब मैं 2021 में वापसी की है। सो कहीं ना कहीं सीएम पंक के अंदेशे साफ लग रहे थे कि वो डब्ल्यू कंपनी के साथ काम नहीं करेंगे फ्यूचर में, कोई रिलेशन नहीं रखना चाहते, जो कि ऑब्वियस सी बात है कि हम सबको पता था। लेकिन फिर भगवान करिश्मा देखिए आप, ऐसा हुआ कि सीएम पंक को रिलीज़ कर दिया गया उस कंपनी से और अब उम्मीदें बहुत बढ़ गई थी कि सीएम पंक डब्ल्यू कंपनी में आ सकते हैं। और अब उम्मीदें छोड़ो, अब तो यहाँ तक चीज़ें होने लगी कि CM Punk survivor series के अंदर अपना रिटर्न करने वाले हैं शिकागो में, जो कि उनका होम टाउन है। देखिए यहाँ तक सबको पता है बात, और मैं भी कह चुका हूँ कि इसमें सच्चाई है। जी हाँ, सीएम पंक शिकागो के अंदर अपना रिटर्न कर सकते हैं, बिल्कुल कोई इसमें नेगेटिव थॉट्स या कोई भी इसमें रूमर नहीं है। ये क्लियर कट न्यूज़ है बिकॉज डब्ल्यू कंपनी इतने सारे सीएम पंक के एग्जाम्पल दे रही है, सुपरस्टार से सीएम पंक के मूव्स क्रिएट करवा रही है, शिंसुके नाकामुरा से जीटीएस लगवा रही है। तो आप समझ सकते हैं कि डब्ल्यू कंपनी को पता है कि उनको क्या चाहिए आज के समय में। उनको चाहिए सीएम पंक बिकॉज फैंस चाह रहे हैं कि सीएम पंक आए। क्राउन जूल में भी सीएम पंक के चैंट्स, समझ रहे हैं ना आप। लेकिन अब यहाँ पर जो न्यूज़ मैं आपको बताने वाला हूँ उसको सुनकर शायद आप आपका दिल टूट सकता है because CM Punk Survivor Series के अंदर नहीं आने वाले। जी हाँ, This is a confirm news और जो मेरा सोर्स है, उसने मेरे को क्लियर बताया कि CM Punk survivor series के अंदर नहीं आने वाला। जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अब उसके पीछे मैं कई पॉइंट रखने वाला हूँ। उस पॉइंट से आपको क्लियर हो जाएगा कि सीएम पंक क्यों नहीं आने वाला और क्या कारण है। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि सीएम पंक कंपनी में नहीं आने वाला, इसका मतलब ये नहीं कि सीएम पंक कभी नहीं आएगा। देखिए, ऐसा नहीं है। सीएम पंक एक रेसलर है, वो उसको रेसलिंग करनी है, वो रिटायर नहीं हुआ है। अब डब्ल्यू के अलावा और कंपनी की बात करें ए डब्ल्यू कंपनी है, जिसे सीएम पंक का पत्ता साफ हो चुका है। एनजेपीडब्ल्यू है, जहाँ पर सीएम पंक नहीं जाएगा, क्योंकि वो उनको पैसे नहीं दे पाएंगे उतने अच्छे। टीएनए इम्पैक्ट जो कि शुरू होने वाली है नेक्स्ट ईयर, वो भी सीएम पंक को उतने पैसे नहीं दे सकती कंपनी। तो अब सबसे बड़ी कंपनी कौन सी बची? डब्ल्यू कंपनी, जिसको सीएम पंक दस साल पहले छोड़ चुके थे। लेकिन अब दोबारा से उस कंपनी में जाना इसलिए बनता है because Vince McMahon control में नहीं है। ट्रिपल एच का सारा कंट्रोल है और ट्रिपल एच और सीएम पंक के रिलेशन उतने ख़राब नहीं थे जितना कि मीडिया में पहले बताया जाता था, इतने नहीं थे। तो सीएम पंक को पता है कि उसको कहाँ जाना है। लेकिन अब रूमर हाइप इतनी ज़्यादा हो गई है कि अब सर्वाइवर सीरीज़ को आप वॉर गेम रो वर्सेस एनएक्सटी या रो वर्सेस स्मैकडाउन नहीं देख रहे, आप सर्वाइवर सीरीज़ को as a CM Punk return देख रहे हैं कि आप सीएम पंक का रिटर्न होने वाला हुआ और क्लियर कट है। और शायद आपको आने वाले समय में सीएम पंक के डब्ल्यू कंपनी चैंट्स भी दिखाना शुरू करते, because कई बार सीएम पंक के चैंट्स को म्यूट कर दी थी कंपनी, क्योंकि वो सुपरस्टार ही कंपनी में नहीं तो उसके चैंट्स क्यों दिखाएगी वो। लेकिन अब सीएम पंक के रूमर इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं कि अब शायद डब्ल्यू कंपनी ऑफिशियली ये चीज़ें कर सकती है। देखिए, सीएम पंक के चांसेस ना आने का सबसे बड़ा मेजर पॉइंट है कि सर्वाइवर सीरीज़ के लिए कोई बहुत बड़ी चीज़ हाइप नहीं है, समझ रहे हो। सीएम पंक को भी हटा दो आप, सर्वाइवर सीरीज़ के लिए नंबर वन आप देख लीजिए वॉर गेम मैच अनाउंस चुका है, आज रो का एपिसोड हुआ और कुछ खास एपिसोड नहीं था रो का, और वहाँ पर जो भी था हमारा जजमेंट डे और कोडी रोड्स, सेथ रॉलिंस और जिनके बीच समी ज़ेन, केविन ओवेंस, जे उसो, इन सब के बीच जो है पूरा जो है एक वॉर गेम मैच अनाउंस हो चुका है और यही होने वाला है सर्वाइवर सीरीज के अंदर। अब यहाँ पर सीएम पंक रिटर्न करेंगे, खुद सोचो आप कैसा पॉसिबल है, क्योंकि सीएम पंक के रिटर्न के बाद क्या होगा, किसके साथ वो भिड़ेंगे, किसी के साथ नहीं। अब ये तो नहीं कि जजमेंट डे के साथ इंटरप्ट होगा, ऐसा तो नहीं हो सकता, because CM Punk है भाई वो, उसको उसको कोई सिंगल अपोनेंट ही चाहिए होगा भिड़ने के लिए, लेकिन कौन, कोई भी नहीं है अभी। आप देख लो सेथ रॉलिंस है, आप सेथ रॉलिंस के सामने तो उतार नहीं सकते because वहाँ पर एक को तो हारना ही होगा और सीएम पंक हार सकता नहीं, ना रॉलिंस हार सकता है। तो आप समझ सकते हैं कि डब्ल्यू कंपनी के लिए परेशानी सबसे बड़ी है कि सीएम पंक को वापस तो ले आएंगे, लेकिन उसके बाद का क्या, अपोनेंट कौन है, कुछ नहीं पता इनको।
नंबर वन कंडीशन है। नंबर दो सर्वाइवर सीरीज़ के लिए डब्ल्यू कंपनी के पास सबसे बड़ी हाइप तैयार है सीएम पंक की। और अगर उसको वो नहीं लाती है तो उसका कोई नुकसान नहीं है। देखिए डब्ल्यू क्योंकि डब्ल्यू कंपनी ने तो कभी बोला ही नहीं कि मैं सीएम पंक को लाने वाली हूँ। तो देखा जाए तो सीएम पंक के अभी फ़िलहाल रिटर्न के रूमर हाइप बहुत ज़्यादा है। इतनी ज़्यादा है कि सीएम पंक का रिटर्न कभी भी हो सकता है। समझ रहे हो आप? लेकिन अगर मैं बात करूँ रेसलिंग ऑब्जर्वर की थॉट से थिंकिंग से तो भाई सीएम पंक का पोटेंशियली रिटर्न अभी नहीं होगा। और मैं खुद निराश हूँ यार, मैं खुद चाहता हूँ कि सीएम पंक का रिटर्न हो और हमें वो दोबारा कंपनी में देखने को मिले। लेकिन भाई क्या करें? डिसीज़न हमारे हाथ में नहीं है। डिसीज़न ज़रा ट्रिपल एच के हाथ में है इंडेवर के हाथ में है। क्या वो सीएम पंक को वापस लाएँगे? क्या और सबसे बड़ी बात, क्या सीएम पंक आना चाहेगा? सबसे मेजर बात तो ये है भाई, क्योंकि सीएम पंक समझ सकते हो कि डब्ल्यू के कितने ज़्यादा रिलेशन ख़राब थे एक समय पे। अब मुझे नहीं पता वो रिलेशन आज कैसे, लेकिन अगर इतने रेसलिंग ऑब्जर्वर इतने ज़्यादा न्यूज़ चैनल दिखा रहे हैं कि सीएम पंक रूमर है रूमर है रूमर है, मैं, मैंने खुद दिखाया यार, मैंने खुद आपको बताया कि सीएम पंक का रिटर्न होगा, लेकिन भाई इस कंडीशन में फ़िलहाल there would be no return, क्योंकि अभी फ़िलहाल चांसेस बहुत कम है कि आपको सीएम पंक का पोटेंशियली एक रिटर्न देखने को मिले डब्ल्यू कंपनी में, जिसके रूमर हाइप बहुत ज़्यादा, लेकिन मुझे नहीं लगता because survivor series के अंदर कोई इतना मैसिव ट्विस्ट या कोई बड़ा सुपरस्टार नहीं है कोई सीएम पंक के साथ फ्यूड दे सके अभी फ़िलहाल, समझ सकते हैं आप। और सीएम पंक को बुलाने का अभी फ़िलहाल कोई मैसिव रीज़न नहीं है डब्ल्यू कंपनी के पास, because W company जब लॉस में होती है ना, जब उनके पास टिकट सेल नहीं होती, तब वो किसी सुपरस्टार को बुलाती है। समझ रहे हो, जिस तरह से 2021 में ब्रॉक को बुलाया था, अचानक से ब्रॉक को बुलाया था समर स्लैम में, वहाँ सीएम पंक ने डब्ल्यू कंपनी रिटर्न डेब्यू किया था। तो ये कंडीशन अब डब्ल्यू कंपनी के पास नहीं आई है। आपको सोचो, आपको सोचो कि ब्रॉक लेसनर को उन्होंने क्राउन ज्वेल में बुक नहीं किया, क्यों नहीं बुक किया? Because crown jewel already sold out था, समझ रहे हो ना, इस वजह से मैसिव स्टार पावर थी उनके पास, ये ट्रिपल एच का बोलना था। तो अब सीएम पंक की ज़रूरत अभी डब्ल्यू कंपनी को नहीं है, समझ रहे हो। लेकिन फ्यूचर में सीएम पंक कब आएँगे भाई, अब इसके पीछे सबसे बड़ी रूमर फैला हुआ है। अब इसके बाद रॉयल रंबल की रूमर आ जाएगी, वहाँ नहीं है तो फिर रेसलमेनिया की भाई, फिर रो आफ्टर मेनिया, तो ये चलता रहेगा भाई, किसी को नहीं पता कब रिटर्न होने वाला, किसी को नहीं पता। और मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं हम इन चीज़ों में ज़्यादा पड़े हुए हैं भाई, कि सीएम पंक का रिटर्न होगा, रिटर्न होगा, रिटर्न होगा, रिटर्न होगा, ऐसा अभी कुछ नहीं कह सकते यार, क्योंकि भाई डब्ल्यू कंपनी को इंटरनली कोई नहीं जानता। सिर्फ अब कई रूमर तो डब्ल्यू कंपनी खुद फैलाती है, क्या पता सही में रिटर्न होना हो सीएम पंक का सर्वाइवर सीरीज के अंदर, लेकिन भाई उसके बाद की सोचता हूँ मैं कि उसके बाद क्या, क्योंकि डब्ल्यू कंपनी उसके बाद का सोचती है, वो अभी का नहीं सोचेगी। वो सोचेगी सीएम पंक को बुला तो लेंगे, लेकिन उसके बाद क्या करेंगे। तो this is was what is thinking. आप बताइए कि मैं कुछ गलत कह रहा हूँ? सीएम पंक की ज़रूरत अभी नहीं है कंपनी को, सही में नहीं है, लेकिन अभी ज़रूरत फ्यूचर में पड़ती है या नहीं, ये देखना बहुत ज़रूरी होगा। लेकिन फ़िलहाल के हिसाब से सीएम पंक का सर्वाइवर सीरीज़ में आना कहीं ना कहीं कठिन होता जा रहा है, और जिसके रूमर हाइप बहुत ज़्यादा है। और आप अभी तो सोचो, अभी एक हफ्ता हुआ है, अभी सर्वाइवर सीरीज़ को दो हफ्ते पड़े हैं, और दो हफ्तों में डब्ल्यू कंपनी क्या दिखाएगी? मेरे ख्याल से तो भाई जब सर्वाइवर सीरीज से पहले लास्ट रो होगा या लास्ट स्मैकडाउन होगा, वहाँ पर सीएम पंक के चांस लगेंगे, देखना आप। और डब्ल्यू कंपनी म्यूट नहीं करेगी, क्योंकि डब्ल्यू कंपनी को पता है भाई this is, हमें वो टाइम चाहिए। तो मेरी प्रेडिक्शन, Cult of Wrestling की प्रेडिक्शन, हमारे चैनल की प्रेडिक्शन ये है कि सर्वाइवर सीरीज के अंदर सीएम पंक का रिटर्न नहीं होगा, नहीं होगा। और मैं श्योर हूँ इस बात के लिए, और आप भी मुझे कहेंगे उस इवेंट के बाद कि, कि आप सही थे सर, मैं वाकई सही था। मेरी क्राउन ज्वेल की प्रेडिक्शन सही निकली, जो मैंने कहा था वो हुआ, जो मैच जीतेगा जो हारेगा वही हुआ, इसका रिटर्न होगा वो मैंने बताया था। तो मैं आपको सर्वाइवर सीरीज की प्रेडिक्शन बता रहा हूँ, CM Punk no return, clear cut, this is that. So दोस्तों ये थी आज की वीडियो, और मैं जानता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई और आपने अब तक सब्सक्राइब भी कर लिया है, तो शुक्रिया। जय माता दी, कल मिलते हैं दोस्तों।